सब्सक्राइब करें चैनल को और बेल आइकन को क्लिक करें लेटेस्ट वीडियो सबसे पहले पाने के लिए दोस्तों।
हेलो दोस्तों, स्वागत है आपका मेरी चैनल मिस्टर एटॉक में। मेरा नाम है अंकित और दोस्तों अगर आपने pan card online अप्लाई किया है या फिर कोई भी करेक्शन किया है या है आधार का आधार बेस्ड kyc से, तो यहाँ पर दोस्तों जब भी आधार कार्ड आपको बाय पोस्ट मिलता है या फिर आपको ई पान ईमेल में मिलता है, तो आप वहाँ पर देखोगे तो जो signature का जो पार्ट है वहाँ पर आपको वाइट बॉर्डर दिखाई देगी, मतलब कि वाइट लाइन की पट्टी यहाँ पर शो होगी। क्या दोस्तों ऐसा क्यों है? तो यहाँ पर आपने signature already online digitally sign में अगर किया हुआ है, फिर भी यहाँ पर जो भी आपने डिजिटली ई साइन किया है, ई kyc किया है आधार बेस के थ्रू, तो वहाँ पर signature नहीं आता दोस्तों pan card में, ठीक है। तो यहाँ पर आपको कोई भी टेंशन लेने की ज़रूरत नहीं है, लेकिन यहाँ पर जो वाइट बॉर्डर है उसके राइट साइड पे एक सेंटेंस लिखा हुआ है,
pan application
digitally sign card not valid unless physically sign. तो यहाँ पर दोस्तों आपको क्या करना है, यहाँ पर आपको जो वाइट बॉर्डर है, मतलब कि जो वाइट पट्टी है, वहाँ पर कोई भी एक परमानेंट मार्कर लेना है और परमानेंट मार्कर से वहाँ पर आपको साइन कर देना है। जी हाँ, जो वाइट पट्टी है वहाँ उसके ऊपर आपको साइन कर देना है,
तो आपका pan card है वो वैलिड हो जाएगा।
दोस्तों। जी हाँ दोस्तों, तो साइन वाला आधार कार्ड आपको बैंक में रिक्वायर्ड नहीं है, क्योंकि बैंक के पास ऑलरेडी आपका डेटा है, आपका पैन नंबर से pan card को मतलब, बैंक को मतलब है, ठीक है। तो बैंक में आपको कोई इश्यूज नहीं होगा। लेकिन अगर आप अदर कोई डॉक्यूमेंट्स वहाँ जहाँ आप लीगल डॉक्यूमेंट्स यूज़ करते हो वहाँ पर आपका as a proof Aadhaar card और pan card रिक्वायर्ड है, वहाँ पर आपको pan card में साइन करना ज़रूरी है। जी हाँ दोस्तों, तभी आपका जो pan card है वो वैलिड होगा। और दोस्तों अगर आप एक यूट्यूबर हो और एडसेंस के लिए आप अप्लाई कर रहे हो, तभी वहाँ पर आपको as a proof PAN card देना होगा। तो वहाँ पर भी अगर आपका pan card है वो डिजिटली साइन नहीं होगा तो आपका जो अप्रूवल है वो रिजेक्ट हो जाएगा। जी हाँ दोस्तों, तो ये भी आपको ध्यान रखना है। और अगर आपका pan card आपको विदाउट साइन मिलता है, विदाउट signature मिलता है, तो आपको सिर्फ क्या करना है, एक मार्कर पेन लेकर उस पर साइन कर देना है। बस इतना ही दोस्तों, बहुत ज़्यादा टेंशन लेने की ज़रूरत नहीं है। अगर आप डिजिटली जब भी pan card मंगवाओगे, करेक्शन करोगे, तो वहाँ पर आपका जो आधार, आधार कार्ड है वो विदाउट signature ही आएगा दोस्तों। जी हाँ दोस्तों, तो वीडियो अच्छा लगा हो दोस्तों तो लाइक करना, शेयर करना, सब्सक्राइब ज़रूर करना और बेल आइकॉन को ज़रूर क्लिक करना। और भी Aadhaar card, PAN card, driving licence related videos आपको मेरी चैनल में मिल जाएंगे। तो वीडियो को जल्दी से लाइक कर दो और चैनल को जल्दी से सब्सक्राइब कर दो। Thank you so much for watching.